जब भी ये आपको लोन एग्रीमेंट देंगे वहाँ पर जो है आपकी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है उसकी पूरी डिटेल आपको उसमें मेंशन करके दी जाएगी। साथ में यहाँ पर बताया गया है कि कोई भी चार्जेस ये पहले नहीं चार्ज करते हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, डॉक्यूमेंट जो है एक आईडी प्रूफ चाहिए, एड्रेस प्रूफ चाहिए, ये दो डॉक्यूमेंट जो है आपसे ये मांगता है। वेलकम टू न्यू वीडियो दोस्तों, आज इस वीडियो में एक ऐसे loan app का रिव्यू करने वाले हैं जो RBI registered non banking finance company से licensed loan app है। साथ में as per this app detail ये जो है RBI की जितनी भी गाइडलाइन है digital lending platform की उनको फॉलो करता है। ये एक ऑनेस्ट रिव्यू रहने वाला है दोस्तों, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप धर्रा, आप सब देख रहे हैं Tech Budhi. आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर अगर नए हैं तो नीचे लाल बटन सब्सक्राइब का, जी हाँ दोस्तों ये जो लाल बटन सब्सक्राइब का इसको दबाना ना भूलें। साथ में अगर आपकी कोई क्वेरी है, कुछ कमेंट है तो नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। इस चैनल पे आपको हर एक कमेंट का जो है रिप्लाई जरूर मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि हमने जो है टॉप फाइव loan app के ऊपर एक ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है। अगर आप ऐसे टॉप फाइव loan apps जानना चाहते हैं जहां से आपको इजीली लोन मिल जाता है, RBI register non banking finance company licensed loan app है, तो उस वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और उस वीडियो का लिंक जो है आपको यहाँ भी मिल जाएगा। इस वीडियो के बाद उस वीडियो को भी देखना ना भूलें। तो वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं, देरी नहीं करते हैं, बताते हैं इस ऐप के बारे में पूरा डिटेल। तो दोस्तों जिस loan app की बात करने वाले हैं उसका नाम है smartcoin. Smartcoin के बारे में बता देता हूँ, अब तक जो है इसके यूजर जो है तीन लाख से ज़्यादा हैं, दस लाख से ज़्यादा जो है लोन ये जो है प्रोवाइड करवा चुके हैं, चार सौ करोड़ से ज़्यादा की लोन अमाउंट जो है ट्रांसफ़र हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अब आगे बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि smartcoin ने बताया कि एक हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये तक का लोन आपको तीन से चार महीने के टेन्योर पे मिलता है, जहाँ इंटरेस्ट जो है आपका बीस से छत्तीस परसेंट तक वेरी करता है। आगे मैं बता देता हूँ इसकी जो सबसे बड़ी कंफ्यूजन आज की डेट में कि इनकी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी कौन सी और RBI की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपको अपने प्लेटफॉर्म पे ये बताना होता है कि आपकी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी कौन सी है। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे फेयर प्रैक्टिस कोड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि smartcoin जो है उसकी कौन कौन सी जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है, क्या क्या उनकी डिटेल है। यहाँ पर बताया गया था प्राइमरी पार्टनर जो NBFC है वो है up move capital private limited. ये वेबसाइट का लिंक दिया गया है। साथ में नीचे दो और वेबसाइट जो है बताई गई, दो जो और नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है वो बताई गई। यहाँ पर मैं जो आपको चेक करके दिखा देता हूँ, ये वाली जो कंपनी है RBI की रजिस्टर जो नॉन बैंकिंग लिस्ट में अगर हम सर्च करते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि 363 लाइन पे जो है ये नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी जो RBI registered non banking companies की लिस्ट है उसमें लिस्टेड है। तो दोस्तों यहाँ पर जो इनकी वेबसाइट है उस पर भी मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि क्या smartcoin का नाम जो है इसकी वेबसाइट पे जो है दिया गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो आप मूव डॉट I N की जो वेबसाइट है उस पर यहाँ पर बताया गया है कि इसका जो digital lending पार्टनर है वो है smartcoin. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं सी I N number दिया गया है, RBI के साथ रजिस्टर है। तो सबसे पहला जो टेस्ट है इस loan app का कि भाई ये नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी का रजिस्टर है, डिस्क्लोज किया है इन्फॉर्मेशन जो कि RBI guideline के अकॉर्डिंग फॉलो करना जरूरी है। यहाँ यहाँ पर कुछ जो है स्टेप्स बताए गए हैं कि RBI की जो गाइडलाइन है उनको कैसे फॉलो करते हैं। जब भी ये आपको लोन एग्रीमेंट देंगे वहाँ पर जो है आपकी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है उसकी पूरी डिटेल आपको उसमें मेंशन करके दी जाएगी। साथ में यहाँ पर बताया गया है कि कोई भी चार्जेस ये पहले नहीं चार्ज करते हैं। इसके बाद यहाँ आके बताया गया कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको कस्टमर केयर सर्विस चाहिए तो आपको चैट का ऑप्शन है, फ़ोन कॉल का ऑप्शन है, ईमेल का, सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पर भी आप जो है इजीली इनको कांटेक्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, लोन देने से पहले आपको सारी डिटेल जो है इस कंपनी द्वारा आपको बताई जाएंगी। और आगे और कुछ चीज़ों में बताया गया है कि हम कभी भी जो है लोन रिकवरी की जो प्रैक्टिस है उसको इलीगल तरीके से नहीं फॉलो करते हैं, हरासमेंट नहीं करते हैं। इससे आगे जो उन्होंने बताया कि जो ईएमआई रिमाइंडर जो है ये भेजते हैं बोरोवर को और जो सिलेक्टेड ऑफिशियल कम्युनिकेशन चैनल है उनके थ्रू ही भेजा जाता है। इससे आगे जो बताया गया दोस्तों, ये बताया गया कि हम कभी भी जो गवर्नमेंट का जो फेक डॉक्यूमेंट है या टैक्स इनवाइसेज है, पुलिस एफआईआर है या जो फेक स्टैम्प है, सिग्नेचर है गवर्नमेंट बॉडीज़ की जैसे कि RBI की, उनका कभी भी यूज नहीं करते हैं। तो दो बड़ी चीज़ें यहाँ पर मैंने अब तक आपको दिखा चुका हूँ, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी की जो डिटेल है और उसके बाद जो है मैंने चेक करके दिखा दी कि वो जो लिस्टेड है कि नहीं है। साथ में मैं अब आपको दिखा देता हूँ जो प्ले स्टोर पे ये ऐप जो है अवेलेबल है कि नहीं है। तो दोस्तों गूगल प्ले स्टोर पर भी ये loan app जो है अभी अवेलेबल है, जहां पर आप देख सकते हैं कि जो लोन है चार हज़ार से लेके एक लाख रुपए तक मिल जाएगा। टेन्योर जो है बासठ दिन से लेके एक सौ अस्सी दिन का रहने वाला है। इंटरेस्ट जो है जीरो से लेके थर्टी परसेंट तक रहेगा, depending on risk profile of customer. उसके बाद जो है आपको दिखा देता हूँ नीचे जो डिटेल दी गई है कि भाई आपको क्या क्या मिलता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। डॉक्यूमेंट जो है एक आईडी प्रूफ चाहिए, एड्रेस प्रूफ चाहिए, ये दो डॉक्यूमेंट जो है आपसे ये मांगता है। और यहाँ पर जो है इनका पूरा ईमेल आईडी दिया गया जहाँ पर ये जो है रिवर्ट करते हैं यहाँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप कुछ रिव्यू भी पढ़ सकते हैं जहाँ पर बताया गया कि मैं तीन बार जो लोन ले चुका हूँ। पहली दो बार मुझे हज़ार का लोन मिला था, उसके बाद मैंने जो है तीन हज़ार रुपये का लोन लिया। पेमेंट मेथड जो है वो बड़ा सिंपल है और ईएमआई जो है अफोर्डेबल है। साथ में आगे और भी आप जो है रिव्यू पढ़ सकते हैं। ऑसम सर्विस है, support from the customer care है। आप बिल्कुल अगर नीचे आगे भी पढ़ेंगे, बहुत नीचे आगे अगर आप देखना चाहेंगे कि भाई कहीं पेड रिव्यू तो नहीं है, तो इतने सारे पेड रिव्यू नहीं हो सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए मैं कितनी नीचे आगे जो रिव्यू पढ़ रहा हूँ। This is a wonderful, truly amazing and reasonable enough time to repayment and low interest. Thank you Smartcoin for the brilliant service. तो यहाँ पर इस ऐप के बारे में काफ़ी अच्छे रिव्यू दिए गए हैं। तो हमारा जो टेस्ट था कि ये जो RBI से रजिस्टर्ड loan app है, प्ले स्टोर में अवेलेबल है। मिनिमम जो है RBI guideline के अकॉर्डिंग मिनिमम जो है बासठ दिन का जो है टेन्योर होना ज़रूरी है, वो भी प्रोवाइड करवाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि जो लास्ट अपडेट है वो 30 जनवरी को हुई थी और यहाँ पर जो है इंस्टॉल कम से कम जो 50 लाख से ज़्यादा लोग जो है इसको इंस्टॉल कर चुके हैं। और मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि ये परमिशन आपसे क्या-क्या लेता है। यहाँ पर जो है आपको परमिशन में जो है आपको आइडेंटिटी जो है आपका डिवाइस पे अकाउंट होना चाहिए, एसएमएस रीड करने की परमिशन लेता है, रिसीव टेक्स्ट मैसेज जो है उसको लेता है, वाईफाई कनेक्शन की इन्फॉर्मेशन लेता है, स्टोरेज का जो है उसको एक्सेस मांगता है, लोकेशन आपकी मांगता है। इस बार जो contact, read your contact, find account on device, camera की जो है आपसे इन्फॉर्मेशन मांगता है कि सेल्फी के थ्रू ही आपको जो लोन प्रोवाइड करवाया जाता है। फ़ोन की जो आपको ऑप्शन मांगता है, साथ में आपको जो फ़ोटो मीडिया फाइल्स की जो है वो भी जो है इन्फॉर्मेशन मांगता है। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से ये loan app जो है इसकी वेबसाइट भी है, कस्टमर केयर भी है, RBI register जो है नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है उससे लाइसेंस है। इससे अगर आपको लोन लेना हो तो मैं सिर्फ ये वीडियो आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बनाया था। अगर आप लेना चाहते हैं तो लोन ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और साथ में अगर कोई कमेंट है आपका कमेंट करके ज़रूर पूछें, उसका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया था, वीडियो देखते देखते तो नीचे लाल बटन सब्सक्राइब का उसको दबाएं, चलो सब्सक्राइब करें और आगे फिर किसी नई वीडियो में मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।